नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel Bihari Yodha के शॉर्ट न्यूज़ प्रोग्राम में। आज हम बात करेंगे ब्रिक्स का तेरहवां शिखर सम्मेलन। तो चलिए देखते हैं कि क्या है ब्रिक्स और उस सुर्खियों में क्यों है, और जानेंगे इस वीडियो में कि ब्रिक्स का इतिहास क्या है। देखिए, सुर्खियों में रहने का कारण क्या है कि हाल ही में भारत ने 2012 और 2016 के बाद तीसरी बार तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है। ब्रिक्स 2021 में अपनी पंद्रहवीं वर्षगांठ मना रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को ब्रिक्स के तेरहवें शिखर सम्मेलन का आभार यानी वर्चुअल माध्यम से अध्यक्षता किए। यह दूसरी बार है कि जब प्रधानमंत्री मोदी ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की है। इससे पहले उन्होंने 2016 में गोवा में हुए ब्रिक ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। वर्तमान में भारत ही इस संगठन का अध्यक्ष है। विदेश मंत्रालय के अनुसार बैठक में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा और ब्राजील के जायर बोल्सोनारो शामिल हुए। इस शिखर इस बार के शिखर सम्मेलन का विषय ब्रिक्स एट फिफ्टीन निरंतरता, समेकन और आम सहमति के लिए अंतर ब्रिक्स सहयोग है। ब्रिक्स नवंबर 2020 में कोविड 19 महामारी के चलते इसका आयोजन की अध्यक्षता रूस के द्वारा वर्चुअल मोड में किया गया था। यह पहला मौका था जब भारतीय प्रधानमंत्री और चीनी राष्ट्रपति गलवान घाटी प्रकरण के बाद एक ही मंच पर आमने सामने आए थे। ब्रिक्स देखें, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन फोरम की अध्यक्षता प्रतिवर्ष ब्रिक्स क्रमानुसार सदस्य देशों द्वारा की जाती है। क्रमानुसार मतलब ब्रिक्स का पहला जो लेटर है वो ब्राजील से, दूसरा लेटर रशिया से, तीसरा इंडिया से और चौथा चाइना और पांचवा जो है साउथ अफ्रीका से है। तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के जो अध्यक्षता क्रम है वो पहले ब्राजील करता है, उसके दूसरे बाद रशिया, तीसरे में इंडिया, फिर चौथे में चाइना, उसके बाद पांचवें में साउथ अफ्रीका। यह क्रम लगातार चलते रहता है। ठीक है, ब्रिक्स कोई संगठन का रूप नहीं है, बल्कि यह पांच देशों के सर्वोच्च नेताओं के बीच एक वार्षिक शिखर सम्मेलन है। ब्रिक्स में दुनिया के पांच सबसे बड़े विकासशील देश ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका शामिल है, जिनकी आबादी दुनिया की आबादी का इकतालीस प्रतिशत है, जबकि इनका सकल घरेलू उत्पाद दुनिया की जीडीपी का चौंतीस चौ सॉरी चौबीस प्रतिशत और व्यापार दुनिया के कुल व्यापार का सोलह प्रतिशत है।
देखिए, मैप में भी देख सकते हैं ब्रिक्स देशों के मानचित्र दुनिया पटल में कहाँ पे स्थित हैं। चलिए, ब्रिक्स अब जानते हैं, किसी भी जैसे ब्रिक्स है उसका इतिहास जानना बहुत जरूरी है कि आखिर ब्रिक्स है क्या। देखिए, ब्रिक्स विश्व की पांच उभरती अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है जिसमें ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका जैसे देश शामिल हैं। इन पांच देशों ने 2050 तक निर्मित वस्तुओं के सेवाओं और कच्चे माल भविष्य के प्रमुख आपूर्तिकर्ता माना है। ठीक, ब्रिक्स शब्दावली के जन्मदाता जिम ओ नील हैं। ओनील ने इसके शब्दावली का प्रयोग सबसे पहले वर्ष 2001 में अपने शोध पत्र में किया था। जिम जिम ओ नील जो हैं वो ब्रिटिश के एक अर्थशास्त्री हैं। ठीक है, 2010 में ब्रिक में दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने के बाद इसका नाम ब्रिक्स पड़ गया है। पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2009 में रूस में हुआ था। ब्रिक्स टावर का मुख्यालय शंघाई में स्थित है। देखिए, बैठक अभी जो हाल में बैठक हुए उस बैठक में भारत के NS Ajit Doval, president Marcos Troyjo, BRICS business council के नए अध्यक्ष ओंकार कंवर और ब्रिक्स वुमेन बिजनेस अलायंस की अध्यक्ष डॉक्टर संगीता रेड्डी की तरफ से अलग अलग विषयों पर ब्रिक्स देशों के बीच किए गए कामों पर प्रपत्र पेश किए हैं। बता दें कि छठवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान सदस्य देशों द्वारा संयुक्त रूप से एक बहुपक्षीय विकास bank new development bank NDB की स्थापना की घोषणा की गई थी। भारत के केवी कामत इसके प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किए गए थे। यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किए। किसी तरह भी की जानकारी के लिए हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।